Welcome to Carb Academy. Today I solve class eight mathematics chapter five exercise 5.4 का क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन फोर है, find the least number which must be subtracted from each of the following numbers so as to get a perfect square. Also find the square root of the perfect square so obtain. देखो इसमें आपको फाइव क्वेश्चन है और आपको क्या करना है, ये बोल रहा है कि जो नंबर गिवन है ना उस नंबर में से क्या सब्ट्रैक्ट किया जाए, ठीक है, क्या सब्ट्रैक्ट किया जाए वो ऐसा नंबर आ जाए कि जब हम उसको स्क्वायर रूट फाइंड करें तो परफेक्ट स्क्वायर हो जाए। समझ रहे हो बात को हम क्या करना चाहते हैं। देखो 402 है ना, तो पहले 402 को हम स्क्वायर रूट डिवीजन मेथड से फाइंड करेंगे, तो जो रिमाइंडर बच जाएगा ना उसी रिमाइंडर को इस नंबर में से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। अब माइनस करने के बाद जो नंबर आएगा ना उसका हम स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो हमारा जो आंसर होगा वही परफेक्ट आंसर आएगा। ठीक है, जब हम एक क्वेश्चन बना देंगे ना आपको बातें समझ में आ जाएगी। तो ध्यान से देखो, ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट है। ठीक है, हम क्या करते हैं ना, इसको हटा देते हैं बुक को। हमारा क्वेश्चन है 402। ओके, सबको बातें समझ में आ रही है, किसी कोई डाउट नहीं है। पहले हमने क्या कहा, इसका डिवीजन मेथड से स्क्वायर रूट फाइंड करो। ये हो गया 402। यहाँ से हम डबल लगाएंगे और यहाँ से सिंगल है तो सिंगल ही रहने देंगे। अब टू से करेंगे, टू टू जा फोर। अब ये देखो, ये दो टू में से एक टू को यहाँ पर राइट कर देंगे, कर दिए, कोई डाउट नहीं है। अब देखो इस फोर को हम माइनस करते हैं और इसको ऐड करते हैं, तो यहाँ से माइनस करेंगे पूरा पूरा कंप्लीट खत्म, और ये टू टू कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा। अब यहाँ से जीरो और टू को यहाँ से उतार देंगे। अब देखो यहाँ पर हम ऐसा अंक रखते हैं जिसको मल्टीपल करने पर इससे छोटे हो बट बड़े ना हो, इक्वल भी चलेगा बड़ा नहीं चलेगा। तो हम यदि वन भी रखते हैं ना इससे बड़ा हो जा रहा है क्योंकि टू है, ये फोर्टी वन हो जाएगा। हम रखते हैं जीरो, जीरो को जीरो से करेंगे जीरो, जीरो को फोर से करेंगे जीरो, यानी इसको जब रिमाइंडर करेंगे, इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आएगा टू, और यहाँ दो जीरो में से एक जीरो यहाँ पर राइट करना पड़ता है। तो यहाँ हमारा रिमाइंडर आ गया टू, तो रिमाइंडर टू आ गया ना, परफेक्ट स्क्वायर करना है इसको। तो फोर हंड्रेड टू में से इस रिमाइंडर को माइनस करोगे ना फोर हंड्रेड टू में से उस रिमाइंडर को जब माइनस करोगे क्या आएगा, फोर हंड्रेड। तो जब ये फोर हंड्रेड आया ना, अब इसका डिवीजन मेथड से फिर से स्क्वायर रूट फाइंड कर दो, जो इसका आंसर होगा वही आपका एक्चुअल में आंसर होगा। तो डबल डिजिट के लिए डबल यहाँ पर एक लगा दिए, यहाँ सिंगल है, टू टू जा ये फोर हो जाएगा, डबल टू में से वन टू लिखेंगे, यहाँ पर ख़त्म। अब यहाँ देखो डबल जीरो, ये टू टू फोर, यहाँ जीरो लाना है तो जीरो से करेंगे तो हो जाएगा, जीरो को जीरो से करेंगे जीरो, जीरो को फोर से करेंगे जीरो, ये पूरा पूरा कट गया। डबल जीरो में से एक जीरो रख देंगे और ये देखो परफेक्ट हमारा पूरा का पूरा कट गया। तो हमारा स्क्वायर रूट जो आया कितना आया, ट्वेंटी, किसका, फोर हंड्रेड का। तो हम क्या लिखेंगे, hence, hence, uh, the square, the square root of four hundred two is, नहीं फोर हंड्रेड टू नहीं, फोर हंड्रेड है ना, फोर हंड्रेड इज क्या आया, ट्वेंटी। इसी का आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना था। इसी तरह से सारे क्वेश्चन बन जाएंगे यदि आप बनाना चाहते हो तो, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन देखो इसका। सेकंड क्वेश्चन है नाइनटीन एट्टी नाइन, ओके। तो पहले इसका सिंपल हम डिवीजन मेथड से इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे, ठीक है। आ, थ्री से करेंगे ज़्यादा छोटा हो जाएगा, फोर से करेंगे हो जाएगा, फाइव से तो बड़ा हो जाएगा। फोर फोर जा सिक्सटीन, माइनस करेंगे यहाँ से थ्री आ जाएगा और डबल फोर में से वन फोर को लिखेंगे, ऊपर से एट नाइन को रख देंगे, फोर फोर एट हो गया। अब यहाँ पर कितना से करें कि थ्री हंड्रेड एट्टी नाइन आ जाए, सोचो कितना से कर देंगे तो हो जाएगा। तो यदि हम, ठीक है, यदि हम आ, कितना से कर दें, फोर से करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा मेरे ख्याल से, फोर से करेंगे तो होगा क्या, फोर से करेंगे तो नहीं होगा, फोर से करेंगे तो नहीं होगा, थ्री से, थ्री से ज़्यादा कम हो जाएगा, फोर से हमारा हो जाएगा, चेक करते हैं। फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर एट जा थर्टी टू और वन थर्टी सेवन, इतना हो गया। इसको करते हैं तो यहाँ से थ्री, और ये तो कर ही लिया था, ये पूरा पूरा हमारा नहीं नहीं, यहाँ एट में से सेवन जाएगा वन, और ये पूरा पूरा ख़त्म, यानी थर्टीन आएगा। कितना आएगा, थर्टीन, थर्टीन आएगा कि ज़्यादा आएगा यार, मिस्टेक तो नहीं हो रहा है ना, एक बार फिर से करते हैं। फोर फोर जा सिक्सटीन कैरी वन, और ये थर्टी थ्री होगा यार, हमने फोर इसमें ऐड कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ से कितना जाएगा, एट में से थ्री जाएगा, ये फाइव, फोर फिफ्टी थ्री आएगा। देखो मल्टीपल हमारा गलती हो गया था, ठीक है। रिमाइंडर कितना आया, फिफ्टी थ्री। अब जब हम नाइनटी एट्टी नाइन में से माइनस कर देंगे फिफ्टी थ्री, तो क्या होगा, नाइनटीन एट्टी नाइन में से फिफ्टी थ्री को जो माइनस करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा नाइनटीन थर्टी सिक्स आएगा। कितना आएगा, नाइनटीन थर्टी सिक्स आ जाएगा। अब जब नाइनटीन थर्टी सिक्स है ना, इसका स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो यहाँ से नाइनटीन थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे, ये डबल ये डबल, फोर से करेंगे, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये दो फोर में से वन फोर राइट करेंगे और यहाँ से थ्री, ये थ्री सिक्स उतार देंगे, फोर फोर एट। अब इसको फोर से करेंगे ना, हमारा हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा थर्टी टू, वन थर्टी थ्री, ये पूरा पूरा कट गया। ये दो फोर में से वन फोर को लिख देंगे, लास्ट में लिखेंगे hence the square root, the square root of nineteen eighty nine is forty four your answer. Okay, I hope कि आप लोग को सेकंड क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आ, इसका थर्ड देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या है आपका? थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड है कि thirty two three thousand two hundred fifty है, ठीक है। तो पहले तो हम इसका डिवीजन मेथड से फाइंड करेंगे, डबल लगाएंगे और ये फाइव फाइव से करेंगे क्योंकि सिक्स सिक्स करेंगे ज़्यादा हो जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव और एक फाइव राइट करेंगे, यहाँ से करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये सेवन, डबल अंक लिख देंगे, फाइव फाइव टेन, इसको सेवन से करेंगे, सेवन सेवन जा कितना फोर्टी नाइन और सेवन वन जा सेवन, इतना हो गया। यहाँ से हमारा रिमाइंडर वन आ जाएगा, डबल सेवन में से वन सेवन को राइट करेंगे, रिमाइंडर हमारा वन आया ना, थ्री टू फाइव जीरो में से वन को माइनस कर देंगे, कितना आएगा थ्री टू फोर नाइन आ जाएगा। अब इसका स्क्वायर रूट फाइंड कर लेंगे, थ्री टू फोर नाइन का डबल लगाएंगे तो सबसे पहले फाइव से करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और यहाँ से फाइव को राइट करेंगे, ये हो गया सेवन, ये four nine, five five ten, seven seven से करेंगे सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन, ये देखो पूरा पूरा कैंसिल, तो यहाँ से डबल सेवन में से सेवन को राइट कर देंगे, यानी हमारा लिखेंगे hence, hence the square root of, square root of three two four nine is fifty seven your answer. ठीक है, इसका जो स्क्वायर रूट आया कितना आया, फिफ्टी सेवन आया। तो थर्ड भी कंप्लीट होता है। अब फोर देखो, थोड़ा सा वेट कर लो, दिख रहा है, सबको दिख रहा है ना? चलो थोड़ा सा लाइट कट गई है तो थोड़ा सा माफ़ करिएगा, थोड़ा डिम आपको आ रहा होगा, बट समझने के लिए इतना काफ़ी है, ठीक है। क्या है, 825 है। इसका पहले यहाँ फाइंड करेंगे 825 का डबल लगाएंगे, ये टू टू जा हो जाएगा हमारा फोर, यहाँ से टू, ये फोर, ये टू फाइव, टू टू जा फोर। अब इसको कितना से करें, तो यदि हम एट से करेंगे तो हो जाएगा, एट एट जा sixty four, thirty two, thirty two, thirty six, कितना हो जाएगा, थर्टी एट हो जाएगा ना, थर्टी एट हो जाएगा। इसको माइनस करेंगे वन और ये फोर, ये कट गया, और डबल में से वन तो लिखना पड़ेगा, ठीक है। यानी हमारा 825 में से 41 को माइनस करोगे तो हो जाएगा। तो माइनस करोगे तो कितना आएगा, यदि इसमें से हम माइनस करते हैं तो हमारा आ जाएगा 5 में से 1 जाएगा, ये 4 और ये हो जाएगा 8 और ये हो जाएगा 7, इतना आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इसका स्क्वायर रूट फाइंड करते हैं 784 का, डबल लगाएंगे, टू टू जा फोर, यहाँ से three eight four, two two जा फोर हो जाएगा, और इसमें एट से करेंगे तो हमारा पूरा पूरा आ जाएगा, ये पूरा पूरा कट गया, यहाँ डबल में से सिंगल, डबल में से सिंगल, यानी लास्ट में लिख देंगे hence the square root of, कितना है सेवन एटी फोर इज कितना है ट्वेंटी एट योर आंसर। अब एक इसका लास्ट है, देख लो, थोड़ा सा लाइट की तो प्रॉब्लम हो रही होगी, बट देख लो आप लोग खुद से भी कर सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है ना। क्या है, फोर थाउजेंड है, तो फोर थाउजेंड है तो पहले फोर थाउजेंड का हम रूट फाइंड करेंगे, डबल डबल सिक्स से करेंगे, थर्टी सिक्स, ये फोर डबल जीरो, यहाँ पर थर्टी सिक्स हो गया। अच्छा अच्छा थर्टी सिक्स नहीं होगा, ट्वेल्व होगा, इसको ऐड करना है। यहाँ से थ्री से करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री, यहाँ से कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा थर्टी वन आ जाएगा, ओके। तो यहाँ से फोर थाउजेंड में से थर्टी वन माइनस करेंगे तो three thousand nine hundred sixty nine आ जाएगा, ठीक है। अब इसका करेंगे तो डबल डबल लगाएंगे, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, यहाँ से three six nine, six six twelve, three से कर देंगे थ्री सिक्स नाइन आ जाएगा, ये पूरा पूरा ख़त्म, यानी सिक्सटी थ्री हो जाएगा। तो लास्ट में लिख देंगे hence The square root of four thousand, नहीं फोर थाउजेंड नहीं, three thousand nine hundred sixty nine is कितना होगा, सिक्सटी थ्री होगा। तो आराम से बना सकते थे, कोई ज़्यादा डाउट नहीं था। हम एक क्वेश्चन बताए थे उसके बाद ही आप सारे कर सकते थे, बट हमने सारे कर दिया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हम अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे क्योंकि अभी लाइट भी नहीं है।